Hello my dear students, तो कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। सो बच्चों, बहुत सारे बच्चों की कमेंट्स मेरे पास आई हैं जब मैंने MMI स्टार्ट किया पढ़ाना कि सर हमें एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ाइए। पहली चीज़, मैं पहले भी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ही पढ़ा रहा था और मैं जो भी सब्जेक्ट पढ़ाता हूँ वो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ही पढ़ाता हूँ। एक्स्ट्रा मैं कोशिश करता हूँ ज़्यादा टॉपिक्स जो ज़्यादा डीप ना जाऊँ उन टॉपिक्स को लेकर के जो एग्जाम में नहीं पूछे जाते, ठीक है। तो अभी मैंने ये सोचा है कि एग्ज़ाम जो है आपका फर्स्ट ऑफ जुलाई को आपका MMI का एग्ज़ाम है, पहली जुलाई को। तो हम ऐसा करते हैं, अब जो भी आपके लेक्चर्स आएंगे, ये लेक्चर भी ये आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से है, यानी कि ये क्वेश्चन मैं कोशिश करूंगा कि इसमें से कोई ना कोई क्वेश्चन आपको एग्जाम में रखा हुआ मिलेगा, हंड्रेड वन परसेंट मिलेगा। आपको बस इसको अच्छे से पढ़ना है। इसके नोट्स आपको mpoly के टेलीग्राम चैनल से मिल जाएंगे, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से जाकर के टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हैं, वहां से नोट्स डाउनलोड करिए और उसको अच्छे से पढ़िए। तो इसको अब जो भी लेक्चर्स हैं वो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से हैं, ये समझ लीजिए कि पूरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको सॉल्व करवाए जा रहे हैं जो एग्जाम में आपसे पूछे जाने हैं। तो इन लेक्चर्स को बड़ा सीरियसली देखेंगे, कंप्लीट देखेंगे और डेली लेक्चर्स देखेंगे। डेली का लेक्चर डेली आपको फिनिश कर लेना है, ठीक है। उसको जो है पेंडिंग में नहीं डालना है कि मैं कल दोनों देख लूंगा, परसों तीनों देख लूंगा, वो फिर नहीं हो पाएगा आपसे। तो कोशिश करिए कि जल्दी से जल्दी आप सारे लेक्चर्स जो हैं वो पिछले अगर छूटे हुए हैं तो उनको कवर करें और ये लेक्चर्स आप देखते हुए चलें। बहुत जल्दी अब मैं कोशिश करूंगा जो छोटे छोटे चैप्टर्स हैं आपके वो एक एक लेक्चर में ही फिनिश कर दूं, जो उनमें से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको एक ही लेक्चर में करवा दूं। तो इसी तरीके से आपके जो है आगे के लेक्चर्स अब MMI के चलेंगे। तो लास्ट लेक्चर में हमने पढ़ लिया था जो हमारे measurement है वो तीन टाइप्स के होते हैं, तीन प्रकार के होते हैं, प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी। तीनों पढ़े थे ना ये, प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी, यानी कि प्रथम श्रेणी के माप, द्वितीय श्रेणी के माप और तृतीय श्रेणी के माप। अब ये एग्जाम में पूछा जाता है कि measurement बताइए, what is measurement, measurement क्या होता है, है ना, और उसके मतलब माप क्या है और उसके प्रकार कितने हैं। तो तीनों प्रकार आप लिखेंगे। अगर दो नंबर में पूछा है तो आप उसकी परिभाषा लिख करके measurement की और उसके तीनों प्रकार लिख करके छोड़ देंगे। अगर ज्यादा नंबर में पूछा है तो आप परिभाषा भी लिखेंगे, प्रकार लिखेंगे और इनके बारे में भी लिखेंगे। अब इनके बारे में क्या लिखेंगे वो सुनिए और उसको समझिए। सबसे पहले हम पढ़ते हैं प्राइमरी measurement, यानी कि प्रथम श्रेणी की माप क्या होती है। तो बेसिकली ये क्या है, डायरेक्ट measurement अगर किया जा सकता है तो उसे प्राइमरी measurement में रखते हैं। अब मैंने आपको पढ़ाया था कि डायरेक्ट measurement क्या होता है और इनडायरेक्ट measurement क्या होता है, दोनों चीजें पढ़ी हैं लास्ट लेक्चर में।
डायरेक्ट measurement जिसको हम डायरेक्टली, डायरेक्टली देख लेते हैं कि भैया हमने स्केल, स्केल से किसी चीज को मेजर किया, डायरेक्ट measurement हो गया। लेकिन थर्मामीटर से किसी चीज को measurement किया तो पारा जितना ऊपर जाता है उसको कन्वर्ट करते हैं किसमें, सेंटीग्रेड में, सेंटी फॉर, सॉरी फ़ारेनहाइट में, और तब हम वैल्यू निकालते हैं, तो वो कौन सा हो गया, इनडायरेक्ट measurement. देखो metrology हमें सिखाती क्या है, metrology हमें प्रोसेस देखना सिखाती है कि जिस प्रोसेस से हम काम कर रहे हैं वो ठीक है या नहीं है। फॉर एग्जाम्पल मैं यहां पर लिख रहा हूं, मैं यहां पर लिख रहा हूं, सपोज मैं यहां पर लिख रहा हूं तो मैं अपने राइट हैंड से लिख रहा हूं। सपोज मैंने लिखा मैकेनिकल, मैंने लिख दिया सीधे हाथ से, ये क्या है, प्रोसेस एकदम ठीक है। अब मैं कोशिश कर रहा हूं इसको अपने लेफ्ट हैंड से लिखने की, तो मैं नहीं लिख पा रहा, देखो, क्योंकि मैंने कभी वो काम अपने लेफ्ट हैंड से नहीं किया, मैंने कभी लेफ्ट हैंड से नहीं लिखा। तो metrology हमें ये बताती है कि जो आपने पहली प्रोसेस यूज की है, ये प्रोसेस वन जो आपने किया है ये ठीक है, आपको इसी का यूज करना है, आपका प्रोडक्ट राइट हैंड साइड से ठीक बनेगा। ये क्या कौन बताता है, मैं metrology बताता है। तो अब हम बात कर रहे हैं प्राइमरी measurement की, measurement की बात चल रही है यहां पर। तो measurement क्या है, जिसमें डायरेक्ट ऑब्जर्वेशन हम कर सकते हैं वो प्राइमरी measurement होते हैं, जिससे यानी कि जिसमें ट्रांसलेशन की जरूरत नहीं पड़ती, वो कौन से हैं, प्राइमरी measurement है। इसको इस तरीके से भी बोला जा सकता है। तो जिन प्राचालों के माप सीधे या प्रत्यक्ष प्रत्यक्ष प्रेषण यानी कि डायरेक्ट ऑब्जर्वेशन से मिल जाते हैं या लिए जाते हैं, प्रथम श्रेणी की माप कहलाते हैं। इस श्रेणी की माप में प्रेषण ऑब्जर्वेशन का किसी भी तरह से रूपांतरण यानी कि ट्रांसफॉर्मेशन नहीं होता। जो वैल्यू आ गई एक बार में आ गई, उसको हमने लिख दिया, वो क्या है, डायरेक्ट measurement है। तो वो किस श्रेणी में आएंगे, वो प्रथम श्रेणी में आएंगे, प्राइमरी measurement में आएंगे। माप लेने वाले व्यक्ति ऑब्जर्वर द्वारा अमुक माप के संवेदनों को अपनी नाड़ियों नर्व द्वारा ग्रहण करके उसे समझ, समझता है और माप के परिवर्तन को सीधे ही देख लेता है। तो ये कौन सी कैटेगरी हो गई बच्चों, हमारी प्राइमरी measurement की कैटेगरी हो गई। अब बात करते हैं द्वितीय श्रेणी की यानी कि सेकेंडरी measurement की। तो सेकेंडरी measurement क्या होगा, इसमें देखेगा और उसके बाद ट्रांसफॉर्म करेगा। कितनी बार ट्रांसफॉर्म करेगा, एक बार। तो जिसमें एक बार ट्रांसफॉर्मेशन होता है वो कौन सी measurement कहलाती है, वो सेकेंडरी measurement कहलाती है, द्वितीय श्रेणी की माप कहलाती है। ठीक है, इसको पढ़िए। जिन प्राचालों के माप लेने में उनके माप के संवेदनों या श्रेणियों का रूपांतरण ट्रांसफॉर्मेशन केवल एक ही बार होता है, है ना, द्वितीय श्रेणी के माप कहलाते हैं। तो एक बार ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है, कौन सी माप है, द्वितीय श्रेणी के माप में कैटेगरी में वो आ जाएंगे। अब इस श्रेणी में मापी जाने वाली माप का मान सीधे या प्रत्यक्ष प्रेषण से निकालना या ज्ञात करना संभव नहीं होता है। तो एक बार में इसको, इसको एक बार में डायरेक्ट measurement करना संभव नहीं है। इसमें कौन सी measurement है, इनडायरेक्ट measurement है। ठीक है, तथा मापन में इनके इसके परिवर्तन को लंबाई के परिवर्तन में रूपांतरित करने के लिए एक यंत्र का उपयोग होता है। यंत्र का पैमाना इस प्रकार ग्रेजुएटेड होता है कि उसके चिन्ह माप की इकाई को प्रदर्शित कर सके। तो सबसे पहले क्या कर रहे हैं, जैसे हमने कोई थर्मोमीटर यूज किया तो थर्मामीटर में जो पारा है वो ऊपर की तरफ जाता है, उस हाइट को देख करके कितना पारा वो ऊपर गया उससे हम पता निकालते हैं कि इसका टेम्परेचर कितना है। तो उसी की बात यहां पे चल रही है, कितनी बार ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है, एक बार ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है, ठीक है। तो ये कौन सी कैटेगरी में आ गया, सेकेंडरी measurement की कैटेगरी में आ गया, द्वितीय श्रेणी में आ गया। अब बात करेंगे तृतीय श्रेणी की, यानी कि तृतीय श्रेणी की माप, टर्शरी measurement. ये क्या है, इसमें बस फर्क ये है कि इसमें दो बार measurement, दो बार ट्रांसफॉर्मेशन होता है। पहले एक बार बदला फिर दूसरी बार बदला, तो वो किस में आ गया, टर्शरी measurement में आ गया, तृतीय श्रेणी में आ गया। तो आपको तीनों क्लियर हुए। प्राइमरी measurement जिसमें डायरेक्ट ऑब्जर्वर ने देखा, वैल्यू उठाई और वही वैल्यू रख दी, उसमें कोई तरह का ट्रांसफॉर्मेशन नहीं होता। सेकेंडरी ट्रांसफॉर्मेशन, सेकेंडरी measurement जिसमें एक बार ट्रांसफॉर्मेशन हो, टर्शरी measurement जिसमें दो बार ट्रांसफॉर्मेशन हो, ठीक है। तो ये तीनों measurement हमारी होती हैं। जिन प्रचालों के माप लेने में उनके माप के संवेदनों या प्रेषणों का रूपांतरण ट्रांसफॉर्मेशन दो बार होता है, तृतीय श्रेणी के माप कहलाते हैं। उदाहरण जैसे पायरोमीटर की सहायता से तापमान को मापना, तो जैसे हम पायरोमीटर की सहायता से तापमान को, टेम्परेचर को मेजर करते हैं तो उसमें दो बार ट्रांसफॉर्मेशन करना पड़ता है। विद्युत विद्युत या बैटरी चालित टेकोमीटर, तो टेकोमीटर द्वारा घूमती हुई शाफ्ट की गति या चक्कर प्रति मिनट आरपीएम निकालना, तो टेकोमीटर की मदद से, टेकोमीटर पूरा पढ़ा है ना आपको सीएनसी में, कितने अच्छे से पढ़ा है, पूरा लेक्चर है सीएनसी में टेकोमीटर का। तो टेकोमीटर की मदद से जब हम घूमती हुई शाफ्ट के आरपीएम निकालते हैं, वो भी कौन सी श्रेणी में आता है, तृतीय श्रेणी में आता है, टर्शरी measurement की कैटेगरी में आता है बच्चों, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब बात करेंगे स्टैंडर्ड ऑफ measurement की, ठीक है। तो स्टैंडर्ड क्या बोलता है यहां पे, स्टैंडर्ड है मापन के मानक, है ना। मानक मतलब मतलब क्या है इसका समझो, बड़े आसानी तरीके से समझो। इंजीनियरिंग में किसी प्रचाल का शुद्ध भाप प्राप्त करने के लिए निर्धारित मानक से उसकी तुलना करने करके माप का मान निकाला जाता है तथा मापन की यथार्थता, एक्यूरेसी का ध्यान भी रखा जाता है। तो हमें स्टैंडर्ड ऑफ measurement का मतलब क्या है कि आपको एक स्टैंडर्ड इंस्ट्रूमेंट का इस्तेमाल करना है किसी भी चीज को नापने के लिए। जैसे हम लेंथ को नापने के लिए किसका इस्तेमाल, मैंने आपको एक लाइन बना के दी कि एक लाइन है, इसको मेजर करो, तो आप क्या करेंगे, किस चीज का इस्तेमाल करेंगे, थर्मोमीटर का इस्तेमाल करेंगे? नहीं, आप क्या करेंगे कि स्केल उठा करके लाएंगे और ये लाइन मुझे नाप करके दे देंगे, ठीक है। या मेजरिंग टेप उठा के लाएंगे, जिसको इंच टेप वगैरह भी बोलते हैं ना, मेजरिंग टेप लाएंगे, आप मुझे ये लाइन मेजर कर देंगे। तो इसमें क्या, तो एक्यूरेसी क्या आएगी, बहुत अच्छी एक्यूरेसी आएगी।
क्योंकि आपने जो इंस्ट्रूमेंट चुना है वो स्टैंडर्ड इंस्ट्रूमेंट है, ठीक है। तो स्टैंडर्ड ऑफ measurement हमें यह बताता है कि किस टाइम पर हमें कौन सा टूल, कौन सा इंस्ट्रूमेंट measurement के लिए इस्तेमाल करना है, वो स्टैंडर्ड होना चाहिए। इसमें भी तीन, इसमें चार कैटेगरी हैं, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी और वर्किंग। तो चार तरह के स्टैंडर्ड हमारे होते हैं, मानक हमारे चार प्रकार के हैं, प्रथम मानक, द्वितीय मानक, तृतीय मानक और कार्यकारी मानक, ठीक है। प्रथम मानक को हम प्राइमरी स्टैंडर्ड बोलते हैं, द्वितीय मानक को हम सेकेंडरी स्टैंडर्ड बोलते हैं, तृतीय मानक को हम टर्शरी स्टैंडर्ड बोलते हैं और कार्यकारी मानक को हम वर्किंग स्टैंडर्ड बोलते हैं। तो चार प्रकार के हमारे मानक हैं यहां पर। अब हम धीरे धीरे, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है स्टैंडर्ड का, पूछा ही पूछा जाता है एग्जाम में, तो इसलिए मैं इसको पढ़ा रहा हूं। अब देखो प्राइमरी स्टैंडर्ड कौन से होते हैं, ये बेसिक स्टैंडर्ड है, एकदम एकदम बेसिक स्टैंडर्ड। बेसिक स्टैंडर्ड कौन से होते हैं, जैसे स्केल, पैमाना। पैमाना क्या है, एकदम बेसिक स्टैंडर्ड आपने रखा, आपने वैल्यू निकालनी। इनका इस्तेमाल सेकेंडरी स्टैंडर्ड के इंस्पेक्शन के लिए भी किया जाता है, ठीक है। तो जो प्राइमरी स्टैंडर्ड है इनका इस्तेमाल सेकेंडरी स्टैंडर्ड के इंस्पेक्शन के लिए भी किया जाता है। समझो इसको क्या बोल रहा है कि ये एक मूल मानक होता है इस तथा इसके मूल प्राचाल के मापन का रूपांतरण नहीं होता है। इसके आधार पर ही द्वितीय मानक बनाए जाते हैं। इस मानक को रेखीय मानक यानी कि लीनियर स्टैंडर्ड भी कहा जाता है। तो अगर आपसे क्वेश्चन इस प्रकार पूछ ले एग्जाम में कि आप एक्सप्लेन करिए या परिभाषा लिखिए किसकी, लीनियर स्टैंडर्ड की, तो आप किसकी परिभाषा लिखेंगे, प्राइमरी स्टैंडर्ड की, प्रथम मानक की, ठीक है। तो आपसे कुछ भी पूछ ले, रेखीय मानक पूछ ले कि परिभाषा बताइए रेखीय मानक की या रेखीय मानक क्या होते हैं, तो रेखीय मानक को हम प्राइमरी स्टैंडर्ड भी बोलते हैं, या प्राइमरी स्टैंडर्ड को, प्रथम मानक को हम रेखीय मानक भी बोलते हैं। ये आपको नहीं भूलना है, किसी भी तरह से क्वेश्चन पूछ ले जवाब देकर आना। मीटर पैमाना देखो, जैसे मीटर पैमाना हो गया, फुट हो गया, गज हो गया आदि प्रथम मानक के अंतर्गत आते हैं। तो ये सब किसके हैं, ये सब प्रथम मानक हैं। फुट है, यार्ड है, आपका मीटर है, ये सब किसमें है, ये सब प्रथम मानक में आए हैं आपके। तो प्रथम मानक के अंतर्गत आते हैं। मापन की यथार्थता को बनाए रखने के लिए इसको अत्यंत सुरक्षित तरीके से रखा जाता है, ठीक है। ये एक अलग चीज हो गई सुरक्षित रखना, वो हर मानक को सुरक्षित तरीके से ही रखा जाता है, क्योंकि अगर आप उसे सुरक्षित तरीके से नहीं रखेंगे तो उसमें एरर आने के चांसेस होते हैं, जिसको हम सोर्स ऑफ एरर भी बोलते हैं। अभी आगे पढ़ेंगे उस टॉपिक को हम, ठीक है। बीच में मत आओ, एग्जाम चल रहे हैं इस टाइम बच्चों के, मारूंगा बहुत।
सेकेंडरी स्टैंडर्ड, द्वितीय मानक। अब देखो द्वितीय मानक क्या है, प्रथम मानक से काफी हद तक मिलते हुए ही द्वितीय मानक बनाए जाते हैं और द्वितीय मानक का इस्तेमाल तृतीय मानक की इंस्पेक्शन के लिए किया जाता है। यह बड़ी बड़ी कंफ्यूजिंग वाली चीज है इसमें। देखो जो प्राइमरी स्टैंडर्ड है उनका इस्तेमाल सेकेंडरी स्टैंडर्ड के इंस्पेक्शन के लिए किया जा रहा है, जो सेकेंडरी स्टैंडर्ड है उसका इस्तेमाल टर्शरी स्टैंडर्ड के इंस्पेक्शन के लिए किया जा रहा है, और जो टर्शरी स्टैंडर्ड है उसका इस्तेमाल वर्किंग स्टैंडर्ड के लिए, वर्किंग स्टैंडर्ड के इंस्पेक्शन के लिए किया जा रहा है। तो एक एक करके देखो, चार पॉइंट तो आपके बड़े आसान तरीके से ही हो गए कि प्राइमरी स्टैंडर्ड का इस्तेमाल सेकेंडरी स्टैंडर्ड के इंस्पेक्शन के लिए, सेकेंडरी स्टैंडर्ड का इस्तेमाल टर्शरी स्टैंडर्ड के इंस्पेक्शन के लिए, टर्शरी स्टैंडर्ड का इस्तेमाल वर्किंग स्टैंडर्ड के इंस्पेक्शन के लिए। तो ये चार पॉइंट भी आपको याद हो गए तो आप एग्जाम में कुछ ना कुछ लिख देंगे और एग्जामिनर को पता चल जाता है कि इस बच्चे को कुछ तो पता है, आपके नंबर सारे नहीं कटते। ठीक है, तो ये क्या बोल रहे हैं कि द्वितीय मानक बनाए जाते हैं, समय समय पर द्वितीय मानक की तुलना पृथक मानक से करके उसमें कोई विचलित डेविएशन को रिकॉर्ड कर लेते हैं। इन मानक को कई स्थानों पर सुरक्षित रखकर संचित कर लेते हैं ताकि आवश्यकता पड़ने पर इसका प्रयोग तृतीय मानक से तुलना करने के लिए किया जा सके। तो आ गई ना वही बात, तृतीय मानक की इंस्पेक्शन के लिए भी इनका इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, तो प्रथम मानक से भी इनका कंपेयर करते हैं ताकि हमें डेविएशन के बारे में पता चलता रहे, क्या विचलन हो रहा है उसके बारे में पता चलता रहे। फिर हम बात करते हैं तृतीय मानक की, टर्शरी स्टैंडर्ड की। तो टर्शरी स्टैंडर्ड का इस्तेमाल वर्किंग स्टैंडर्ड के इंस्पेक्शन के लिए किया जाता है। ठीक है, तो ऐसे मानक जिनका प्रयोग कार्यशालाओं यानी कि वर्कशॉप या प्रयोगशालाओं लेबोरेटरी में संदर्भ रेफरेंस कार्य के लिए प्रयोग में लाया जाता है, तृतीय मानक की श्रेणी में आते हैं। आवश्यकता पड़ने पर इन मानकों का प्रयोग कार्यकारी मानक से तुलना करने के लिए भी किया जाता है। तो टर्शरी स्टैंडर्ड कौन से मानक हैं? तृतीय मानक वो मानक है जिनका इस्तेमाल वर्कशॉप में किया जा रहा है, लेबोरेटरी में किया जा रहा है और इनका इस्तेमाल रेफरेंस के लिए भी किया जाता है और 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 इनका इस्तेमाल वर्किंग स्टैंडर्ड के इंस्पेक्शन के लिए भी किया जाता है। तो अब हम पढ़ेंगे वर्किंग स्टैंडर्ड क्या है। देखो वर्किंग स्टैंडर्ड क्या है, ये ऐसे मानक जिनका प्रयोग कार्यशालाओं एवं प्रयोगशालाओं में हर समय जरूरत पड़ने पर किया जाता है। सबसे ज्यादा वर्किंग स्टैंडर्ड, नाम ही वर्किंग है इसका, कार्यकारी है ना, बहुत आज्ञाकारी कार्यकारी, तो कार्यकारी मानक की श्रेणी में आते हैं। ये मानक भी उच्च श्रेणी के मानकों जैसे ही होते हैं, फर्क सिर्फ इतना होता है कि इन्हें निम्न ग्रेड की धातु से बनाया जाता है ताकि इनकी कीमत भी कम हो तथा जल्दी जल्दी खराब होने की दशा में इन्हें आसानी से बदला जा सके। तो ये कौन से स्टैंडर्ड है, कौन से मेजरिंग डिवाइसेस हैं जिनका इस्तेमाल सस्ते धातु सस्ते मटेरियल से किया जाता है ताकि ये खराब भी हो जाए तो हम इनको जल्दी जल्दी बदल सकें। जैसे एक स्केल हम मार्केट से खरीदते हैं बच्चों, अब ये स्केल कितने का ही है, पांच रुपए का। तो अब ये देखो मेरा खराब हो गया स्केल, तो मैं क्या करूंगा इसको, इसको हटा दूंगा, नया ले आऊंगा, ठीक है। तो क्या होगा, मेरे ऊपर कोई फर्क पड़ेगा इससे? नहीं। लेकिन यही स्केल अगर दस हजार का होता तो, या बीस हजार का होता, या एक लाख का होता तो मैं क्या करता? अभी इसको ना, ये जो नंबर धुंधले दिख रहे हैं ना, इसको भी ना मैं जबरदस्ती चार चश्मे लगा के देखता, लेकिन मैं इसको फेंकता नहीं, ठीक है, मैं इसको फेंकता नहीं। तो इसलिए क्या करते हैं हम, कोशिश करते हैं कि जो हमारे स्टैंडर्ड हो, जो हमारे मानक हो, वो सस्ते मटेरियल से बने हो, ताकि जब वो खराब हो जाएं तो हम उनको आसानी से बदल सकें, ठीक है। ये होते हैं आपके वर्किंग स्टैंडर्ड बच्चों। अब बात करते हैं लाइन स्टैंडर्ड की। इस लाइन स्टैंडर्ड की, इनको स्टैंडर्ड ऑफ लेंथ भी कहा जाता है बच्चों। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। लाइन स्टैंडर्ड को स्टैंडर्ड ऑफ लेंथ भी बोला जाता है। लिख लो, लिख लो। तो लाइन स्टैंडर्ड क्या है? लाइन स्टैंडर्ड, लाइन स्टैंडर्ड लिखो, also known as standard of length. अब ये तुम्हें याद रखना है। आप तुमसे लाइन स्टैंडर्ड करके क्वेश्चन पूछे या स्टैंडर्ड ऑफ लेंथ करके क्वेश्चन पूछे, तुम्हें जवाब यही देना है जो सामने लिखा हुआ है। अब लाइन स्टैंडर्ड का इस्तेमाल किस लिए किया जाएगा भैया? लाइन को नापने के लिए, ठीक है। क्या बोल रहा है? दो रेखाओं या बिंदुओं के बीच की दूरी को मापने के लिए। तो दो रेखा, दो रेखा या दो बिंदु के बीच की दूरी को नापने के लिए जिन मानकों का प्रयोग किया जाता है वे रेखीय मानक कहलाते हैं। तो जिन मानक का इस्तेमाल इनके बीच की दूरी को नापने के लिए किया जा रहा है या इनके बीच की दूरी को नापने के लिए किया जा रहा है, वो कौन से मानक हैं? वो रेखीय मानक हैं, वो लाइन स्टैंडर्ड है, ठीक है। इन्हें प्रथम मानक भी कहा जाता है। भाई जाहिर सी बात है, प्रथम मानक ही, ये तो प्राइमरी स्टैंडर्ड की कैटेगरी में ही आने वाले होंगे। ये अब आपको बड़े अच्छे से क्लियर हो रहा होगा कि ये किस कैटेगरी में आएंगे, प्रथम प्राइमरी, है ना। लंबाई मापने के लिए मुख्य रूप से पैमाना स्केल का प्रयोग किया जाता है, जैसे मीटर पैमाना तथा गज पैमाना। हम तो यार्ड स्केल का इस्तेमाल करते नहीं है, ब्रिटिश यूनिट है तो इसका इस्तेमाल हमारी कंट्री में तो नहीं किया जाता यार्ड का इस्तेमाल, हम तो मीटर स्केल का ही काम इस्तेमाल करते हैं और वही अपनी समझ में भी आता है, ठीक है। ऑल्दो समझ में ये भी आता है यार, लेकिन प्राइम मीटर स्केल से हमारा काम चल जाता है। तो मीटर मीटर से क्या है ना, अपनी दोस्ती हो गई है ना। हम लोग ने कभी यार्ड और जैसे कुछ और यूनिट्स भी होती है ना, तो वो हमने कभी यूज ही नहीं किए। तो हम लोग की ना समझ में क्या आती है, मीटर, फुट, यही हमारी समझ में आती है और कुछ हमारी समझ में नहीं आता, ठीक है, इत्यादि। इन्हें लंबाई के मानक भी कहा जाता है, इन्हें लंबाई के मानक भी कहा जाता है, यानी कि लंबाई के मानक यानी कि स्टैंडर्ड ऑफ लेंथ, लंबाई के मानक यानी कि स्टैंडर्ड ऑफ लेंथ। तो जिस भी तरीके से आपसे सवाल पूछ ले एग्जाम में, सवाल को छोड़ के मत आना और ये मत सोचना ये तो पढ़ा ही नहीं मैंने, है ना। कुछ बच्चे करते हैं ना, पढ़ के जाते हैं फिर कहते हैं अरे यार ये तो था, ये तो पढ़ा था, तो लिखा क्यों नहीं? क्योंकि उसका ये नहीं पढ़ा था, इसको ये भी बोलते हैं। जैसे आपके दो नाम होंगे ना, एक आपका रियल नेम होगा और एक आपका दूसरा नाम होगा घर का, जिसको प्यार से बोल देते हैं कुछ भी, है ना, कुछ भी बोल देते हैं प्यार से, तो छोटू, मोटू, टोटू, <laughs> ठीक है। तो लाइन स्टैंडर्ड यहां पे आपके कंप्लीट होते हैं। तो लाइन स्टैंडर्ड तो यहां हमने पढ़ लिए, अब हम पढ़ेंगे एंड स्टैंडर्ड क्या होते हैं, ठीक है। सिरेवार मानक। अब सिरेवार मानक देखो क्या है, ये क्या बोल रहे हैं, दो वर्गाकार यानी कि कर्व्ड या समानांतर चपटी फ्लैट सतहों के बीच की दूरी को मापने के लिए जिन मानकों का प्रयोग किया जाता है वे सिरेवार मानक कहलाते हैं। तो जो कर्व्ड सरफेसेस हैं, ठीक है, जो वर्गाकार हैं, अगर उनके बीच की दूरी हमें पता करनी है तो वो कौन से स्टैंडर्ड कहलाएंगे, जिन जिन स्टैंडर्ड से वो हम मेजर करेंगे, एंड स्टैंडर्ड सिरे का सिरेवार मानक, ठीक है। जैसे gap gauge, slip gauge, gauge block, micrometer, anvil के सिरे, है ना, एंड ऑफ माइक्रोमीटर एनविल बोलते हैं इसको, इत्यादि। इन सब का इस्तेमाल किस लिए किया जाता है, एंड स्टैंडर्ड को, एंड स्टैंडर्ड में किया जाता है, ठीक है। तो ये एंड स्टैंडर्ड कहलाते हैं। अब बात करते हैं कि लंबाई के मानक स्टैंडर्ड ऑफ लेंथ कितने प्रकार के होते हैं। तो लंबाई के जो मानक है बच्चों वो तीन प्रकार के होते हैं। एक होता है गज यानी कि यार्ड, दूसरा होता है मीटर, हमारा फेवरेट मीटर, और तीसरा होता है वेवलेंथ स्टैंडर्ड यानी कि तरंग दैर्ध्य मानक। तरंग दैर्ध्य मानक, ओहो। अब देखो ये मानक तीन प्रकार के होते हैं, तीन प्रकार के हैं, यार्ड, मीटर, वेवलेंथ स्टैंडर्ड। तीनों याद कर लेना, तीनों एग्जाम में पूछता है, ये एग्जाम में पूछता है, हंड्रेड वन परसेंट पूछता है। तो ये क्या बोल रहा है कि भैया तीन प्रकार के हमारे हैं। अब एक एक करके इनको पढ़ेंगे। सबसे पहले पढ़ेंगे हम यार्ड को। यार्ड क्या होता है? ये इंपीरियल मानक यानी कि इंपीरियल स्टैंडर्ड यार्ड भी कहा जाता है। तो यार्ड का एक और नाम आपको पता चल गया है, क्या? इंपीरियल स्टैंडर्ड यार्ड। यही परिभाषा लिख देना बस, एग्जाम में काम हो जाएगा। तो इसे इंपीरियल मानक गज यानी कि इंपीरियल स्टैंडर्ड यार्ड भी कहा जाता है। ये एक ब्रिटिश प्रणाली यानी कि ब्रिटिश सिस्टम का रेखीय मानक है। तो किसका, कौन से सिस्टम का रेखीय मानक है? ब्रिटिश सिस्टम का रेखीय मानक है। इसकी वैल्यू किसके बराबर होती है? एक मानक गज यानी कि एक यार्ड स्टैंडर्ड 0.9114, सॉरी 0.9144 मीटर के बराबर होती है, ठीक है। और तरंग दैर्ध्य यानी कि वेवलेंथ 1509458.35 तरंग दैर्ध्य के बराबर होती है। ऐसा लग रहा है किसी का नंबर है, <laughs> ठीक है। तो इतना भी लिख दोगे तो काफी हो जाएगा। एक मानक गज कितने मीटर के बराबर है? 0.9144 मीटर के बराबर है, ठीक है। अब मीटर की बात करते हैं।
इस रेखीय मानक को अंतर्राष्ट्रीय प्रोटोटाइप मीटर यानी कि इंटरनेशनल प्रोटोटाइप मीटर भी कहा जाता है। इस मीट्रिक प्रणाली मीटर का प्रयोग विश्व के अधिकतर देशों में किया जाता है। तो विश्व में सबसे ज्यादा इस्तेमाल किसका किया जाता है? मीटर का किया जाता है। और इसका दूसरा नाम क्या है? इंटरनेशनल प्रोटोटाइप मीटर, ठीक है। तरंग दैर्ध्य मानक क्या है? वेवलेंथ स्टैंडर्ड। ये लंबाई के मानक के रूप में एक वर्गी एक वर्णी प्रकाश यानी कि मोनोक्रोमेटिक लाइट है, ठीक है। वेवलेंथ नाम से ही पता चल रहा है, ठीक है। जैसे क्रिप्टॉन, कैडमियम, सोडियम लैंप के प्रकाश या मरकरी आदि के विवरण रेडिएशन की तरंग दैर्ध्य वेवलेंथ के आधार पर प्राप्त किया जाता है। तो ये जो जैसे क्रिप्टॉन है, केडीएम है, सोडियम लैंप है, इनके जो प्रकाश हैं, ठीक है, मरकरी है, इनके आ, इनके इनके रेडिएशन के आधार पर इसको क्या करते हैं हम प्राप्त किए करते हैं, किसको? वेवलेंथ स्टैंडर्ड को, ठीक है बच्चों। नेक्स्ट आता है इंटरचेंजेबिलिटी। इंटरचेंजेबिलिटी इंटरचेंजेबिलिटी बहुत ही आसान है, इसका सिर्फ नाम बड़ा लगता है इंटरचेंजेबिलिटी का, है कुछ नहीं। इंटरचेंजेबिलिटी यानी कि अंत परिवर्तनीयता, ठीक है, अंत परिवर्तनीयता, हाँ सही बोला। अब देखो इंटरचेंजेबिलिटी क्या है। इंटरचेंजेबिलिटी ये है कि कोई फैक्ट्री है या कोई इंडस्ट्री है, उसमें कोई प्रोडक्ट्स प्रोडक्ट्स बन रहे हैं, बहुत सारे प्रोडक्ट्स, बहुत सारे पार्ट्स बन रहे हैं। अब उसमें से जब हमने एक मशीन बनाई, एक मशीन बनाई, उसमें बहुत सारे पार्ट लगाए। फॉर एग्जाम्पल हमारे पास एक गाड़ी है, एक गाड़ी है, और उस गाड़ी को जब हमने लिया, शोरूम से नई गाड़ी ली हमने, और हमने उसको दो तीन साल चलाया। अब दो तीन साल जब हमने वो गाड़ी चलाई तो उसका कोई एक पार्ट खराब हो गया, कुछ भी एक पार्ट खराब हो गया। सपोज कौन सा पार्ट खराब कर देते हैं, क्लच प्लेट खराब हो गई गाड़ी की, ठीक है। अब जब गाड़ी की क्लच प्लेट खराब हुई, घिस गई, तो क्या हमें पूरी गाड़ी बदलनी पड़ेगी? नहीं। क्या आप पूरी गाड़ी बदलेंगे? नहीं। आप क्या करेंगे, आप सिर्फ क्लच प्लेट को नया डलवा लेंगे और फिर से गाड़ी को चलाएंगे दस बीस हजार किलोमीटर। तो इंटरचेंजेबिलिटी क्या कहलाती है? इसी को इंटरचेंजेबिलिटी बोलते हैं कि जो हमारी फाइनल प्रोडक्ट है उसमें बिना किसी तोड़ फोड़ के, बिना किसी नुकसान पहुंचाए उसके पार्ट को रिप्लेस कर देना ही इंटरचेंजेबिलिटी कहलाता है। आसान है ना? बहुत बहुत आसान है। क्या कि जो हमारा फाइनल प्रोडक्ट है उसके किसी पार्ट में जिसमें भी समस्या आई है उसको बिना किसी टूट फूट, बिना किसी नुकसान पहुंचाए बदल देना इंटरचेंजेबिलिटी कहलाता है, अंत परिवर्तनीयता कहलाता है, ठीक है। वही चीज लिखी हुई है। इस प्रकार अंत अंत परिवर्तनीयता का अर्थ वृहद या समूह उत्पादन की ऐसी तकनीक है, ठीक है, जिसमें किसी उत्पाद या अवयव को इस प्रकार बनाया जाता है कि उनके माप व आकार में कोई भी अंतर ना हो। तो देखो क्लच प्लेट अगर सपोज महिंद्रा की कोई गाड़ी है, सपोज फॉर एग्जांपल स्कॉर्पियो है, तो स्कॉर्पियो में जो एक स्कॉर्पियो में क्लच प्लेट लगी हुई है वो तो सारी स्कॉर्पियो में वही क्लच प्लेट लगी हुई है, सेम साइज है, सेम क्लच प्लेट है, सेम उसकी डायमेंशन, सब कुछ सेम है। तो क्या अगर अगर सपोज एक स्कॉर्पियो की क्लच प्लेट खराब होगी तो क्या आपको नई बनवानी पड़ेगी नए डायमेंशन के साथ, नए measurement के साथ? नहीं, आप कोई भी क्लच प्लेट ऑर्डर करेंगे मॉडल देख के और वो फिट हो जाएगी उसमें, है ना। तो उसी को क्या बोलते हैं, उसी को इंटरचेंजेबिलिटी बोलते हैं। बिना किस जरूरत पड़ने पर उस उत्पाद में बिना कोई बदलाव किए आसानी से उन्हें टूटे फूटे या पुराने अवयव के स्थान पर तुरंत बदला जा सके, वे संयोजन में किसी प्रकार की कठिनाई ना आ पाए, जिससे किसी भी प्रकार की औद्योगिक अड़चन ना आने पाए, उसको क्या बोलते हैं, इंटरचेंजेबिलिटी बोलते हैं। तीन नंबर में पूछता है इंटरचेंजेबिलिटी क्या है, ठीक है। अब देखो इसकी एडवांटेज क्या है, इसके लाभ क्या है इंटर इंटरचेंजेबिलिटी के। तो उत्पाद का को संयोजन करने का सरल होता सरल होता है, यानी कि असेंबली करने में आसानी हो जाती है। भाई जो पार्ट खराब हुआ आपने उसी पार्ट को बाहर निकाला और चेंज कर दिया, क्या है, इंटरचेंजेबिलिटी है। दूसरा, उत्पाद का निरीक्षण आसानी से हो जाता है। जो भी उत्पाद है, जो भी पार्ट खराब हुआ है, वो आसानी से आपको पता लग जाता है कि भैया ये पार्ट खराब हुआ है, इसको रिप्लेस कर दो, सिंपल। भाई हेडलाइट का बल्ब है, गाड़ी की हेडलाइट है, उसका बल्ब खराब हुआ है, पूरी हेडलाइट थोड़ी ना बदलोगे या गाड़ी थोड़ी ना बदलोगे, सिर्फ बल्ब बदला जाता है। तो बल्ब बदलने के लिए तो क्या हथौड़ी का यूज करते हो कि पहले हेडलाइट का आगे का शीशा तोड़ो, फिर बल्ब निकालो, फिर दूसरा बल्ब लगाओ? नहीं, हम क्या पीछे से उसमें होल्डर दिया रहता है, वहां से हम बल्ब निकालते हैं, दूसरा बल्ब फिट करते हैं और लाइट में लगा देते हैं, लाइट हमारी चालू हो जाती है। उत्पादन में काफी कम समय लगता है, उत्पादन में काफी कम समय लगता है। उत्पादन का सम, संयोजन यानी कि एडजस्टमेंट आसानी से हो सकता है। तो ये सब क्या है, एडवांटेज है इंटरचेंजेबिलिटी के, ठीक है। अब कुछ इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस के बारे में हम बात करेंगे। तो सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस है ये काफी सारी बुक में दी है, लेकिन इसमें से कुछ डेफिनेशंस ऐसी हैं जो हर साल पेपर में पूछता है। उसमें से एक है ये प्रेसिजन, ठीक है। उसके बाद भी कुछ पढ़ाने वाला हूं जो एग्जाम में पूछी ही पूछी जाती है, तो आपको ये जरूर पढ़ लेनी है। तो प्रिसीजन क्या होती है, ये होती है सूक्ष्मता, ठीक है, सूक्ष्मता। अब बहुत ही महत्वपूर्ण परिभाषाएं हैं ये सब, बहुत ही महत्वपूर्ण है, एग्जाम में पूछी जाती है। तो सूक्ष्मता क्या होती है कि आपने किसी पार्ट को मेजर किया, किसी भी पार्ट को मेजर किया और बार बार वही वैल्यू आ रही है जो आपने मेजर की है, बार बार वही वैल्यू आ रही है, तो वो क्या है, वो उसका प्रिसीजन है, वो उसकी प्रिसीजन वैल्यू है, ठीक है।
अब इसको बुकिश लैंग्वेज पढ़ते हैं। तो किसी मापन यंत्र द्वारा किसी माप को एक ही प्रकार से कई बार मापा जाए और माप हर बार एक समान हो तो इस प्रकार की ली गई मापों को समानता उसको सूक्ष्म प्रिसीजन कहलाती है। सिंपल, आप एक पार्ट है उसको मेजर कर रहे हैं, एक वैल्यू आई, दोबारा मेजर किया उसी तरीके से वही वैल्यू आई, तीसरी बार मेजर किया उसी तरीके से वही वैल्यू आई, वो क्या है? उसका प्रिसीजन है। ठीक है, वो उसका प्रिसीजन है। दूसरे शब्दों में मापन यंत्र द्वारा मापी गई किसी माप के कई पठ्यांक लेने से जितनी समानता होगी, अर्थात एक ही माप आप होगा, तो वह उतना ही सूक्ष्म कहलाएगा। ठीक है, वह उतना ही सूक्ष्म कहलाएगा। सूक्ष्मता को किसी माप के अधिकतम मान, मैक्सिमम वैल्यू और मध्यम मीन वैल्यू के अंतर से व्यक्त करते हैं। तो एक वैल्यू को आप बार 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 एक चीज को मेजर कर रहे हैं, नाप रहे हैं और वही वैल्यू बार बार आ रही है, वो उसका प्रेसिजन है। दूसरा, रिपीटेबिलिटी। रिपीटेबिलिटी क्या है? तो रिपीटेबिलिटी है किसी मापन यंत्र द्वारा समान परिस्थितियों में मापी जाने वाली किसी माप के पाठ्यांकों को बार बार दोहराने की क्रिया उस यंत्र की बारंबारता यानी कि रिपीटेबिलिटी कहलाती है। तो सबसे पहले तो यह समझिए कि रिपीटेबिलिटी को हिंदी में क्या बोलते हैं? बारंबारता बोलते हैं। ठीक है, और किसी मापन यंत्र द्वारा, किसी मापन यंत्र, समझ रहे हैं ना, मापन यंत्र कोई मेजरिंग डिवाइस के द्वारा किसी सेम परिस्थिति में, सेम कंडीशन में मापे जाने वाली किसी माप को बार बार दोहराने की क्रिया उस यंत्र की बारंबारता यानी कि रिपीटेबिलिटी कहलाती है। आप एक ही चीज को बार बार सेम कंडीशन में, सेम टेम्परेचर पे, सेम प्रेशर पे, सेम एनवायरमेंटल कंडीशन पे बार बार उसको मेजर कर रहे हैं, वो क्या है? उसकी रिपीटेबिलिटी है, बारंबारता है। उसके बाद आता है यथार्थता, एक्यूरेसी। एक्यूरेसी क्या है? किसी यंत्र द्वारा मापी गई प्रेक्षित माप एवं वह वास्तविक माप में जितनी समानता होगी वह यंत्र उतना ही यथार्थ यानी कि एक्यूरेट होगा। अर्थात किसी मापन यंत्र द्वारा मापी गई प्रेक्षित माप यानी कि ऑब्जर्व्ड measurement की वास्तविक माप रियल और एक्चुअल और ट्रू measurement से निकटता हो, उस यंत्र को यथार्थता एक्यूरेसी कहलाती है। वास्तविक माप तथा तथा प्रेक्षित माप के अंतर को उस माप को यानी कि एरर ऑफ measurement कहते हैं। तो पहली चीज तो ये समझिए कि जितनी एग्जैक्ट वैल्यू के पास आएगी उसकी उतनी, आपने किसी चीज को मेजर किया उसकी बहुत एग्जैक्ट वैल्यू आ रही है, आप एकदम 100% एक्यूरेट किसी चीज को मेजर नहीं कर सकते। दुनिया की किसी भी चीज को आप एक्यूरेटली 100% एक्यूरेसी से मेजर नहीं कर सकते। तो आप एक्यूरेसी के पास जा सकते हैं, जितना पास आप जा सकते हैं उतना पास आप जा सकते हैं। तो जितना ज्यादा पास आप उसके जाते हैं एक्यूरेसी के, वो क्या कहलाती है? उसकी यथार्थता कहलाती है, उसकी एक्यूरेसी कहलाती है।
और ये बोलता है वास्तविक माप तथा प्रेक्षित माप के अंतर को एरर ऑफ measurement कहते हैं, एरर ऑफ measurement कहते हैं। नेक्स्ट आता है आपका सेंसिटिविटी। सेंसिटिविटी, सेंसिटिविटी क्या चीज है बच्चों? किसी मापन यंत्र द्वारा मापी गई किसी माप के छोटे से छोटे अंतर को मापने की सूक्ष्मता को उसकी सुशाहिता कहलाती है, यानी कि उसकी सेंसिटिविटी कहलाती है। तो इसको क्या बोलते हैं? सुग्राहिता बोलते हैं बेसिकली इसको, सेंसिटिविटी को, ठीक है। तो जो मेजर, measuring instruments किसी भी राशि की माप के छोटे से छोटे अंतर को माप सकता है, वही उसकी सेंसिटिविटी होगी, वो उतना ही ज्यादा सेंसिटिव होगा जो छोटी से छोटी चीज को मेजर कर ले रहा है। सपोज कोई ऐसी measuring instrument इंस्ट्रूमेंट आपके पास जो 0.5 mm को भी मेजर कर ले रही है, तो वो क्या है? वो बहुत ज्यादा सेंसिटिव है। एक mm का भी छोटा आधा हिस्से को मेजर कर रही है तो वो काफी सेंसिटिव है, ठीक है। ट्रू, एक्चुअल और रियल वैल्यू क्या कहलाती है? तो ये इनको तीनों को ही वास्तविक मान ही बोलते हैं। है क्या ये समझिए। किसी मापन यंत्र में उसके मापन प्रणाली सिस्टम में निवेश संकेत यानी कि इनपुट सिग्नल के परिमाण पर, परिमाण को उसका वास्तविक मान कहते हैं, ठीक है। यानी कि जो भी इनपुट सिग्नल आया है वो क्या है, उसका परिणाम परिमाण मान है। किसी भी मापन प्रणाली द्वारा सही वास्तविक माप ज्ञान करना संभव नहीं है। मैंने अभी आपको बताया ना, 100% एक्यूरेट कोई डिवाइस नहीं हो सकती, सिर्फ इसके निकटतम मान ही मान वैल्यू ज्ञात किया जा सकता है। तो उसके पास की मान वैल्यू जो है उसको ही हम क्या कर सकते हैं, measurement कर सकते हैं, आस पास कर सकते हैं। सपोज कोई जो आ, सपोज आ, कोई डिस्टेंस है पांच एम एम की, पांच एम एम की, और आपने उसको मेजर किया, वो आ रहा है 4.96 mm, तो इसको हम मान लेंगे कि ये काफी एक्यूरेट है, इसको हम मान लेंगे ये काफी एक्यूरेट है, ठीक है। तो वही चीज ये यहां पर बोल रहा है बच्चों। अब हम बात करेंगे एरर ऑफ measurement की। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एग्जाम में पूछा जाता है एरर ऑफ measurement. जिन बच्चों के पास मॉडल पेपर होगा उन्हें समझ में आ रही होंगी, ये सारे क्वेश्चंस पूछे गए हैं, सारे क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तो एरर ऑफ measurement क्या है? माप की त्रुटि, माप की त्रुटि। अगर मैं हिंदी में थोड़ा सा गड़बड़ पढ़ूं तो यार थोड़ा सा एडजस्ट करना है ना, हिंदी थोड़ी सी मेरी वीक है, पर मैं कोशिश करता हूं कि मैं आपको पढ़ाऊं और ज़्यादातर हिंदी में ही पढ़ाऊं, ठीक है। तो थोड़ा सा एडजस्ट करना। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो। बहुत मेहनत लगती है इस कंटेंट को बनाने में, वीडियोस आपको प्रोवाइड कराने में, रात में पढ़ाने में। अभी क्या टाइम हो रहा है देखो, दो बज रहे हैं, ठीक है। और गर्मी है काफ़ी ज़्यादा इस रूम में, फैन नहीं चला सकते क्योंकि ये रिकॉर्ड करता है माइक, और इतनी अभी हाईटेक डिवाइसेस मेरे पास नहीं है कि फ़ैन को चला करके भी मैं रिकॉर्ड कर सकूं, ठीक है। तो थोड़ा सा आप लोग भी ध्यान रखा करो, शेयर किया करो, सपोर्ट किया करो, है ना। आप लोग के प्यार से बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है, तभी हिम्मत मिलती है कि दिन में मेरी जॉब भी है और मैं रात को खड़े होकर पढ़ाता भी हूँ, ठीक है। तो वो सिर्फ आप लोगों की वजह है जो मेरे का दिल करता है कि मैं आपको पढ़ाऊँ, ठीक है। तो सपोर्ट किया करो और नोटिफिकेशन बटन को ऑन करके रखो ताकि आगे के जो भी इंपॉर्टेंट लेक्चर्स हैं वो भी तुम्हें टाइम पर मिले, ठीक है। ये सब है तुम्हारे लिए ही। अब एरर ऑफ measurement क्या है? किसी यंत्र द्वारा ली गई माप की सूची मान, इंडिकेटेड वैल्यू एवं वास्तविक मान ट्रू वैल्यू के अंतर को माप की त्रुटियां एरर ऑफ measurement कहते हैं, ठीक है। यानी कि इंडिकेटेड वैल्यू और ट्रू वैल्यू, इनके जो बीच का डिफरेंस होगा, जो अंतर होगा, वो क्या कहलाएगा? एरर ऑफ measurement कहलाएगा। किसी भी यंत्र द्वारा कोई भी माप पूर्णतया त्रुटि रहित नहीं हो सकता, अर्थात कभी भी 100% 100% शुद्ध माप नहीं मापा जा सकता है, उसमें कोई ना कोई त्रुटि अवश्य होगी, ठीक है। समझ सकते हो इसको। तो एरर ऑफ measurement क्या है? एरर ऑफ measurement बस यही है कि जब आप किसी चीज को माप रहे हैं तो उसको 100% पूरा मापना जो है वो पॉसिबल नहीं है, उसमें कुछ ना कुछ एरर 101% होगा, ठीक है। अब देखो, मापन की त्रुटियों के कारण आधार पर माप की त्रुटियां को निम्न वर्गों में बांटा जा सकता है। कितने वर्ग हैं ये? छह वर्गों में इसको बांटा गया है। पहला है एनवायरमेंटल एरर यानी कि परिवेश त्रुटियां, दूसरा है रैंडम एरर यानी कि संयोगित त्रुटियां, फिर है ट्रांसलेशन एरर रूपांतरण त्रुटियां, इंस्ट्रूमेंट लोकेशन एरर यंत्र अवस्थापन त्रुटियां, असेंबल एरर यानी कि समुच्चय त्रुटियां, और कंट्रोलेबल एरर, ठीक है, यानी कि नियंत्रणीय त्रुटियां। यहां पर इसको एरर कर लेना, ठीक है बच्चों, एम की जगह डबल आर लगा लेना, गलती से मेरे से प्रेस हो गया होगा, ठीक है। तो ये छह प्रकार के एरर जो हमारे होते हैं, छह, इनमें से हम दो या तीन पढ़ेंगे जो एग्जाम में पूछता है, लेकिन उसमें ये सारे कवर हो जाते हैं। पूछता कौन सा है? कंट्रोलेबल एरर पूछता है और रैंडम एरर पूछता है, ठीक है। लेकिन उसमें एनवायरनमेंट भी कवर हो जाता है, ट्रांसलेशन भी कवर हो जाता है, असेंबल भी कवर हो जाता है। ये इनकी एक क्या है, चालाकी होती है कि कोई ऐसा सवाल पूछो जिसमें दो तीन तरह के सवाल छुपे हो। अगर वो सिर्फ आपसे एनवायरमेंटल पूछ लेगा तो आप उसका जवाब आसानी से दे दोगे, ठीक है। जो पर्यावरण की समस्याएं होती हैं उनकी वजह से जो दिक्कत आती है, लेकिन वो क्या पूछेगा, वो पूछेगा आपसे कंट्रोलेबल एरर, रैंडम एरर। इसके अंतर्गत ही क्या आ जाएंगे आपके, ये आ जाएंगे सारे एरर्स।
ठीक है, अब सबसे पहले ये पढ़ो कि हमारे जो एनवायरमेंटल एरर्स होते हैं वो क्या होते हैं। ठीक है, ये त्रुटियां यंत्रों के प्रवेश एवं स्थान पर निर्भर करती हैं एवं समय व स्थान के साथ बदलती भी रहती हैं। ऐसी त्रुटियां का पूर्वानुमान लगाना संभव नहीं होता। जैसे कि आपका क्या हुआ, टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी, लैटिट्यूड, वेदर आदि पर निर्भर करती हैं। तो जो एरर्स किस किस चीज पर निर्भर है, तापमान पर, अर्थात आर्द्रता पर, ऊंचाई पर, मौसम पर, वो इस तरह के एरर्स कौन से एरर कहलाते हैं, एनवायरमेंटल एरर कहलाते हैं। ठीक है, जिस कारण की त्रुटियां यंत्रों के प्रवेश की विभिन्न अवस्थाओं में प्रयोग करने में उत्पन्न होती हैं। ठीक है, नेक्स्ट आपके आते हैं रैंडम एरर्स बच्चों। ठीक है, कौन से एरर आते हैं, रैंडम एरर्स आते हैं। अब रैंडम एरर्स क्या है, संयोगिक एरर त्रुटियां इनको बोलते हैं। जैसा कि नाम से ही विदित है, रैंडम एरर जो कभी भी आ जा रहा है, अचानक से आ रहा है, कौन सा एरर है वो, रैंडम एरर है। यानी कि त्रुटियां संयोगी या अप्रत्याशित होती और कभी भी घट सकती है। इनका पूर्वानुमान लगाना काफी कठिन होता है। ये इतनी अधिक संख्या में होती हैं कि इनके सभी कारण का पता चलना मुश्किल होता है। तो जो रैंडम एरर्स हैं, यानी कि जो एकदम से कुछ भी हो जा रहा है, वो कौन से एरर्स हैं, रैंडम एरर्स हैं, अचानक से कोई भी, और काफी संख्या में आती है, ये काफी संख्या में आती है। ठीक है, इसीलिए इनको क्या बोलते हैं, रैंडम एरर्स बोलते हैं, संयोगिक त्रुटियां बोलते हैं। अब आते हैं ट्रांसलेशन एरर्स। ट्रांसलेशन एरर्स क्या है, मापन यंत्रों द्वारा निवेश संवेदन इनपुट सिग्नल का पूर्ण रूप से रूपांतरित ना हो पाने के कारण जो त्रुटि उत्पन्न होती है वह रूपांतरण त्रुटि कहलाती है। यानी कि जो इनपुट सिग्नल आया वो प्रॉपरली कन्वर्ट नहीं हो पाया, उसकी पूरी जानकारी आपको नहीं मिली। ठीक है, तो उस तरह का जो एरर होता है वो कौन सा एरर होता है, ट्रांसलेशन एरर होता है। ठीक है, यानी कि उसने ट्रांसलेशन के समय पे क्या किया, उसने रूपांतरण के समय पे क्या किया, गलती कर दी। ये त्रुटियां मापन यंत्र को घर्षण, मदन यानी कि हिस्टेरिसिस, जड़ता, इनर्शिया आदि के कारणों से हो सकती है। ठीक है, ये इनकी वजह है। अब बात करते हैं इंस्ट्रूमेंटल एरर की। इंस्ट्रूमेंट लोकेशन एरर, अब नाम से ही पता चल रहा है लोकेशन, जगह, तो यानी कि यंत्र अवस्थापन त्रुटियां। इस प्रकार की त्रुटि मापन यंत्रों को उनके उचित स्थान पर ना रखने या ना लगाने के कारण उत्पन्न होती है। तो जो भी हमारे मापन यंत्र है, अगर आपने उसको प्रॉपरली उसकी जगह पर नहीं रखा तो आप कुछ ना कुछ गड़बड़ करेंगे, उस तरह से भी कुछ एरर्स हो जाते हैं। कौन से एरर कहलाते हैं वो, इंस्ट्रूमेंट लोकेशन एरर कहलाते हैं, यंत्र अवस्थापन त्रुटियां कहलाती हैं।
असेंबल एरर, समुच्चय त्रुटियां। ऐसी त्रुटियां प्राय मापन यंत्रों के विभिन्न पार्ट्स के सही इंग के फिट अथवा समुच्चय असेंबल ना होने के कारण होती है। तो आपने एक पार्ट को एक जगह पे फिट कर दिया, दूसरा आपसे ठीक से फिट हुआ नहीं, तो क्या होगा, एरर होगा। भाई जैसे आपने थ्री इडियट मूवी देखी, फ्रिज खोल तो दिया, फ्रिज बंद नहीं हुआ, क्या हुआ, एरर। ठीक है, होते हैं ना इस तरीके से एरर हो जाते हैं बच्चों। अब मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये कंट्रोलेबल एरर। कंट्रोलेबल एरर, इसको सिस्टमेटिक एरर भी बोलते हैं बच्चों। ठीक है, जो कंट्रोलेबल एरर है इसको सिस्टमेटिक एरर भी बोला जाता है। सिस्टमेटिक एरर ये क्या है? नियंत्रणीय त्रुटियां, यानी कि मापन यंत्रों में पाए जाने वाली जिन त्रुटियों को कम किया जा सकता है, जिनको कंट्रोल किया जा सकता है, वे नियंत्रणीय अथवा नियंत्रित किया जा सकता है, वे त्रुटियां नियंत्रणीय नियंत्रणीय त्रुटियां कहलाती हैं, यानी कि कंट्रोलेबल एरर्स कहलाते हैं। इन त्रुटियों का व्यवस्थित त्रुटियों यानी कि सिस्टमैटिक एरर भी इनको कहा जाता है। तो सिस्टमेटिक एरर अगर क्वेश्चन पूछ ले एग्जाम में, तब भी आपको कंट्रोलेबल एरर ही लिखना है। ठीक है, ये त्रुटियों निम्न कारणों से उत्पन्न होती हैं। अभी पहले इनके टाइप्स पढ़ो। ठीक है, ये किस प्रकार से होती है वो इसमें हो जाएगा, कैलिब्रेशन भी हो जाएगा, ट्रांसमिशन भी हो जाएगा और आपका एम्बिएंट भी हो जाएगा। ये बेसिकली बच्चों चार प्रकार की होती है। जो हमारी कंट्रोलेबल एरर है ये चार प्रकार के होते हैं। पहले होते हैं कैलिब्रेशन एरर, कैलिब्रेशन एरर, ठीक है। दूसरे होते हैं एम्बिएंट एरर, एम्बिएंट एरर। तीसरे होते हैं अवॉइडेबल एरर, अवॉइडेबल एरर। और चौथे होते हैं बच्चों आपके ट्रांसलेशन एरर, ट्रांसलेशन एरर। ये चारों लिख के आना एग्जाम में, एक्स्ट्रा मार्क्स मिलेंगे। ठीक है, तो कैलिब्रेशन एरर ये किस किस प्रकार हैं? कंट्रोलेबल एरर के प्रकार हैं। Calibration error, ambient error, avoidable error और ट्रांसलेशन एरर। ठीक है, अब इसको पढ़ो, धीरे धीरे पढ़ो इसको, क्या बोल रहा है समझो। मापन यंत्रों में पाए जाने वाली, ये तो पढ़ लिया ना हमने। अब देखो, लंबाई मापने के लिए जैसे स्लिप गेज तथा मापन यंत्र के पैमाने स्केल के माप के आशांकन कैलिब्रेशन त्रुटि के कारण माप में अंतर आ जाता है। तो क्या होगा, जो एरर्स आएगा किसके, स्लिप की वजह से, ठीक है, या स्केल के कारण, वो एरर कौन से एरर कहलाएंगे, वो कैलिब्रेशन एरर कहलाएंगे बच्चों। स्लिप हो गया, एरर आ गया, आपको पता ही नहीं चला कितना सा स्लिप होने से क्या होता है और एरर हो गया। कौन सा एरर है? कैलिब्रेशन एरर है। पहला पॉइंट क्लियर हुआ यहां पे आपका।
ठीक है। दूसरा एम्बिएंट एरर, ठीक है, ये एम्बिएंट एरर कौन से होते हैं? एम्बिएंट का मतलब ही क्या होता है? एम्बिएंट का मतलब होता है हालात। हालात कौन से हालात? कंडीशंस, किसकी? एनवायरमेंटल कंडीशन की वजह से जो एरर आ रहा है, जो प्रेशर की वजह से एरर आ रहा है, जो टेम्परेचर की वजह से एरर आ रहा है, यानी कि दाब की वजह से, तापमान की वजह से, पर आपका परिवेश की वजह से जो भी एरर्स आ रहे हैं वो कौन से एरर्स हैं? वो एम्बिएंट एरर्स हैं बच्चों, ये वाले एरर्स हैं एम्बिएंट एरर्स। लिख लेना मेरी एक एक चीज को, लिख लेना जो चीज यहां नहीं लिखी हुई ना, ये तो नोट्स आपको टेलीग्राम पे भेज दूंगा मैं, लेकिन फिर भी जो मैं बोल रहा हूं अगर कुछ इंपॉर्टेंट लिख रहा है तो लग रहा है तो प्लीज लिखो उसको, ठीक है। अब आपको इसको बच, इससे बचना कैसे है? आपको इससे बचना है कि आपको ध्यान रखना है कि आप उस जगह पर रहें, उस स्थान पर रहें जहां पर एनवायरमेंट, टेम्परेचर, प्रेशर कंडीशंस ज्यादा चेंज ना हो रही हो, तभी आप एम्बिएंट एरर से बच सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आता है अवॉइडेबल एरर्स। अवॉइडेबल एरर्स कौन से होते हैं बच्चों? वो एरर जो मिस अलाइनमेंट की वजह से होते हैं, मिस अलाइनमेंट की वजह से। जैसे कि आपने लेथ मशीन के अंदर एक वर्क पीस को फिट किया और आपने उसका जो सेंटर था उसको आपने सेंटर मतलब सेंटर इधर उधर कर दिया, तो आपने क्या किया, उसको मिस अलाइन कर दिया, मिस अलाइनमेंट कर दिया, उसका अलाइनमेंट ठीक नहीं है। तो जो एरर उस टाइम पे आएगा वो कौन सा एरर होगा? वो होगा अवॉइडेबल एरर। और कुछ सावधानी, अवॉइडेबल है ना, अवॉइड किया जा सकता है इसको, कैसे? थोड़ी सी सावधानी बरत कर। तो अगर आप थोड़ी सी सावधानी बरतेंगे तो अवॉइडेबल एरर आप ठीक कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, यंत्रों द्वारा संवेदन सिग्नल को एक स्थान से दूसरे स्थान तक भेजने में ट्रांसमिशन त्रुटियां यानी कि ट्रांसमिशन एरर हो जाने के कारण, जैसे बिजली के तारों वायर्स में वोल्ट वोल्टा वोल्टेज ड्रॉप और लाइन लॉस भी हो जाता है, तो उसकी वजह से भी एरर आ जाता है बच्चों, ठीक है। अब एम्बिएंट एरर मैंने आपको समझाया, एम्बिएंट कंडीशंस के कारण यानी कि परिवेशी दशाओं के वजह के कारण, जैसे कुछ प्रचालों पैरामीटर्स के मान सर्वत्रिक यूनिवर्सल रूप से सर्वमान्य है। जैसे आपको कहां रहना है, बैरोमीटर दाब कितना होना चाहिए, 760 एम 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 एच जी होना चाहिए, तापमान 20 डिग्री सेल्सियस आदि। इन प्रचालों की दशा में उनके मान परिवर्तन के बाद मापन यंत्रों द्वारा लिए गए माप के अंतर आ जाना, इसको क्या बोलते हैं हम? इसको हम बोलते हैं एम्बिएंट कंडीशंस, ठीक है बच्चों, एम्बिएंट कंडीशन इसको हम बोलते हैं। अब बात करेंगे त्रुटियों के स्रोत, है ना, क्या स्रोत हैं इसके। तो सोर्स ऑफ एरर क्या है? देखो सोर्स ऑफ एरर कुछ भी हो सकते हैं, फिजिकल भी हो सकते हैं, मैकेनिकल भी हो सकते हैं, रॉन्ग कैलिब्रेशन भी हो सकता है, सोर्सेस भी हो सकती है, कुछ भी हो सकता, सॉरी रॉन्ग कैलिब्रेशन भी हो सकती है। ये सब क्या है? ये सब सोर्सेस हैं किसकी? एरर की।
भाई इंसान भी तो गलती कर सकता है, मशीन भी गलती कर सकती है, मैकेनिकल, इंसान ने की फिजिकल, स्लिप हो गया कैलिब्रेशन, ठीक है। ये सभी त्रुटियां किसी ना किसी सोर्सेस के कारण उत्पन्न होती हैं, जिनका विवरण अर्घ प्रकार से है। अर्घ प्रकार है इनके क्या क्या है, दो तीन पढ़ लेते हैं बस, तीन पढ़ लेना और ये आपका फिनिश हो जाएगा, चैप्टर फिनिश हो गया आपका, चैप्टर फिनिश एकदम, कुछ नहीं छोड़ा। और एग्जाम में इसी में से आएगा, देखना, बस कोशिश करना, इंशाल्लाह इसी से आएगा, बाहर नहीं जाएगा। ध्वनि नॉइस के कारण, तो एक तो नॉइस के कारण हो गया, दूसरा टेम्परेचर के कारण हो गया, तीसरा परिवेश प्रभाव के कारण हो गया, ठीक है। तो ध्वनि नॉइस के कारण, तेज ध्वनि के कारण उत्पन्न होने वाली तरंगों से मापन यंत्रों के संवेदन सिग्नल प्रभावित हो सकते हैं, इसलिए माप विज्ञान प्रयोगशाला को एकांत स्थल व ध्वनि रोधक साउंड प्रूफ बनाया जाता है, ठीक है, ताकि उसमें नॉइस ना आए। एरर्स आ सकते हैं ना। अब जैसे मैं आपको पढ़ा रहा हूं, ये रूम अगर बंद ना हो तो बाहर से अंदर आवाज आएगी, या मैं दिन में अगर पढ़ाऊंगा तो शोर अंदर आएगा, तो क्या होगा, एरर होगा, आपको मजा ही नहीं आएगा पढ़ने में, है ना। आप कहेंगे सर बाहर की आवाज ज्यादा आ रही है, आपकी कम आ रही है, तो क्या होगा, एरर होगा। टेम्परेचर के कारण, है ना, तापमान के कारण, तापमान में उतार चढ़ाव के कारण मापन यंत्रों की विमाव डायमेंशंस तथा उसके पदार्थ के भौतिक गुणों में परिवर्तित आ जाने के कारण मापन में त्रुटियां आ सकती हैं, ठीक है। तीसरा, मापन प्रणाली पर परिवेशी प्रभाव के कारण, इसके कारण मापन यंत्रों का अच्छा अंशांकन प्रभावित हो जाता है, जैसे दाब, धूल, धुएं आदि के कारण माप में अंतर आ सकता है। तो इन चीजों का भी ध्यान रखना होता है बच्चों, ठीक है। यहां पर आपका ये लेक्चर फिनिश होता है और आपका चैप्टर भी फिनिश होता है। तो इसकी pdf आपको mpoly के टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, आप हमें Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करिए, प्लीज सपोर्ट किया करिए। तो बच्चों मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में नए चैप्टर के साथ, तब तक के लिए सी यू, बाय बाय।